नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। भारत के बाद आखिरकार अमेरिका ने भी Chinese video sharing app TikTok को बैन कर दिया है। राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने रविवार से अमेरिका में टिकटॉक और WeChat के डाउनलोड करने पे बैन लगा दिया है। अमेरिका में टिकटॉक के करीब 100 मिलियन यानी कि 10 करोड़ यूजर्स है। इससे पहले भारत ऑलरेडी इसको बैन कर चुका है। अमेरिकी कॉमर्स डिपार्टमेंट ने शुक्रवार यानी आज 18 सितंबर को जारी एक ऑर्डर के मुताबिक Chinese video sharing app TikTok और WeChat को डाउनलोड नहीं किया जा सकेगा 20 सितंबर से। माना जा रहा है कि Trump अपने इस फैसले को 20 सितंबर से पहले वापस भी ले सकते हैं, क्योंकि ByteDance टिकटॉक की जो मदर कंपनी है उसकी दूसरी कुछ कंपनियों से बातचीत चल रही है, लेकिन फिलहाल जो आदेश निकाला गया है उसमें रविवार से इस पे बैन लगा दिया गया है। इस कार्रवाई से पहले एक खबर आई थी जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि उन्होंने टिकटॉक के बारे में फैसला करने के लिए Walmart और ओरेकल के प्रतिनिधियों के साथ बातचीत की है। पिछले महीने Trump ने टिकटॉक और WeChat पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक कार्यकारी आदेश पर दस्तखत किए थे, जिसके तहत दोनों चीनी कंपनियां अपना स्वामित्व किसी अमेरिकी कंपनी को देकर प्रतिबंध से बच सकती है। इस समय टिकटॉक का स्वामित्व बीजिंग स्थित ByteDance के पास है। शुरुआत में टिकटॉक के साथ बातचीत में माइक्रोसॉफ्ट शामिल था, हालांकि अब ओरेकल और Walmart ने इस संबंध में ByteDance के साथ बातचीत कर रही है। Trump ने कहा है कि वह टिकटॉक के लिए अमेरिकी कंपनी ओरेकल की कथित बोली पर गौर कर रहे हैं, लेकिन वो सौदे की मंजूरी देने से पहले यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि राष्ट्रीय सुरक्षा से कोई समझौता न हो। इस बीच ByteDance ने टिकटॉक का वैश्विक मुख्यालय अमेरिका में स्थापित करने का निर्णय लिया है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के इस रोक लगाने के आदेश से बचने के लिए कंपनी ने यह रास्ता निकाला है। दरअसल स्पेस लेकर के चल रहे हैं अमेरिकन राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की यदि वो टिकटॉक किसी अमेरिकन कंपनी को बेच देती है तो फिर जो है वो आ, उस पर बैन नहीं लगेगा, फिर उसको अमेरिकन कंपनी के रूप में ट्रीट किया जाएगा। और यदि ये ByteDance जो मदर कंपनी है टिकटॉक की, उसे जो पहले माइक्रोसॉफ्ट की बातचीत बातचीत चल रही थी और, और अब ओरेकल से चल रही है, तो फिर इस पर बैन लगा देंगे। तो जो ऑर्डर निकाला गया है उसे एक प्रेशर टैक्टिक्स के रूप में भी देखा जा रहा है कि जब संडे से यानी 20 सितंबर से डाउनलोड नहीं होगा तो टिकटॉक के ऊपर प्रेशर पड़ेगा और वो अमेरिकी कंपनी को बेच करके भागना चाहेगा। इस बीच टिकटॉक की मदर कंपनी ByteDance ये भी कोशिश कर रही है कि इसका मुख्यालय बीजिंग से उठा करके अमेरिका ले जाएं ताकि कोपभाजन से बचे, लेकिन Trump ये ठान चुके हैं कि या तो अमेरिकी कंपनी को बेचो और नहीं तो यहाँ से बाहर जाओ। ये टिकटॉक के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है, क्योंकि अकेले भारत ने जब बैन किया था तभी ByteDance को पैंतालीस हज़ार करोड़ के नुकसान की बात आई थी। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना।